नमस्कार दोस्तों, अगर आप Twitter पर रेलवे से डायरेक्ट क्वेश्चन करोगे कि मेरे पास रेलवे काउंटर की वेटिंग टिकट है तो क्या मैं इस वेटिंग टिकट से ट्रेवल कर सकता हूं या फिर नहीं कर सकता, तो आपको कोई भी रिप्लाई नहीं देंगे, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देंगे। और इवन अगर आप कस्टमर केयर में कॉल करके भी पूछोगे तो वो लोग आपसे यही बोलेंगे कि वेटिंग टिकट से आप ट्रेवल नहीं कर सकते। और जब तक यहाँ पर उल्टा ही हो रहा है, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि अगर आपके पास रेलवे काउंटर का वेटिंग का टिकट है और ख़ास करके स्लीपर की आज हम बात करेंगे, तो क्या आप sleeper coach में ट्रेवल कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहना, क्योंकि मैंने ये सब खुद प्रैक्टिकली अपने आंखों से देखा, इसलिए मैं आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बता दूंगा। तो देखिए दोस्तों, जब भी आप रेलवे काउंटर से रिजर्वेशन कराते हो sleeper coach का, अगर आपको वेटिंग का टिकट मिल गया है तो जब आपका ट्रेन का चार्ट बनता है चार घंटे पहले, तभी आपको पता चलेगा कि आपको कौन सी सीट मिली है, किस कोच में मिली है, या फिर आप इसका पीएनआर नंबर डाल के भी और ऑनलाइन चेक कर सकते हो। अब बात करते हैं कि आपकी जो ट्रेन है उसका चार्ट तो बन गया है, लेकिन आपकी जो टिकट है वो कंफर्म ही नहीं हुई है, मतलब अभी भी वो वेटिंग में है। तो सवाल यहाँ पर ये आता है कि क्या इस वेटिंग टिकट से मैं sleeper coach में बैठ के और ट्रेवल कर सकता हूँ या फिर नहीं कर सकता, और अगर मैं करूँगा तो क्या टीटीई मुझे ट्रेन में चढ़ने देगा या फिर नहीं देगा, या फिर कोई एक्स्ट्रा चार्ज लगा सकता। इस प्रकार का क्वेश्चन आपके भी मन में हो सकता है। और अगर आप यही क्वेश्चन इनके कस्टमर केयर में कॉल करके भी पूछोगे तो वो लोग भी मना कर देंगे कि वेटिंग टिकट से आप ट्रेवल नहीं कर सकते। अब वो क्यों ऐसा कहते हैं मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूं, लेकिन हमारा जो मेन क्वेश्चन यही है कि क्या इस वेटिंग टिकट से हम ट्रेवल कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते। तो मैं आपको बता देता हूँ हंड्रेड परसेंट कि आप ट्रेवल कर सकते हो, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई भी कोई भी क्वेश्चन कहीं पर भी नहीं पूछेगा और ना ही कोई भी आपसे एक्स्ट्रा कोई भी फाइन लेगा। लेकिन हाँ, आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी होगी, जैसे कि अगर आपको ट्रेवल करना है, आपको ज़रूरी है तो आप तो ट्रेवल कर सकते हो, लेकिन आपको कोई भी सीट नहीं मिलेगी। आपको जहाँ पर भी जगह खाली होती है, जैसे कि अगर हम स्लीपर की बात करें तो एस वन से स्टार्ट होता है, तो आप ट्राई कर लीजिए कि कौन से कोच में बहुत जगह जगह खाली होती है, तो आप उस कोच में जहाँ पर भी आपको जगह मिलती है आप वहाँ पर बैठ के और ट्रेवल कर सकते हो। अगर आपको करना है तो मैं बार-बार यही कह रहा हूँ कि अगर आपको ट्रेवल करना ज़रूरी है तो आप इस वेटिंग टिकट से ट्रेवल कर सकते हो, कोई भी मना नहीं कर सकता। तो देखिए दोस्तों, वेटिंग टिकट से ट्रेवल करने से पहले आपको एक बात हमेशा ध्यान में रख लेना है कि जिन लोगों की पहले से कंफर्म सीट है आपकी वजह से उन लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब होता क्या है कि जितने भी वेटिंग वाले होते हैं सब एक ही कोच में और भर जाते हैं। और जबकि देखने में ऐसा लगता है कि ये sleeper coach है या फिर ये जनरल कोच है, क्योंकि जितने भी बैटिंग वाले होते हैं सब एक ही कोच में, जैसे कि एस वन से स्टार्ट होता है अगर हम स्लीपर की बात करें और एस टेन एस ट्वेल्व तक जाता है, तो आपको ये देखना है कि कौन सा कोच खाली है। सभी लोग बैटिंग वाले एक ही कोच में नहीं भरना है, आपको थोड़ा-थोड़ा करके और इस प्रकार से डिवाइड हो जाना है। वरना होता यूँ है कि अगर सब लोग बैटिंग वाले एक ही कोच में भर जाएंगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है। और ऐसे में अगर कोई पैसेंजर पढ़ा लिखा होता है तो आप लोगों की फ़ोटो खींच के, जो जहाँ पर भीड़ भाड़ होती है वो फ़ोटो खींच के और कंप्लेंट करेगा कि हम लोगों की तो पहले से कंफर्म है सीट और इन लोगों की वजह से हम लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, हम लोगों को लेटरिन बाथरूम जाने में दिक्कत आ रही है, तो फिर आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। हो सकता है कि आप लोगों को निकाल के और दूसरे कोच में भेजा जाए या फिर ऐसा भी बोल दें कि आप जनरल कोच में चले जाइए। तो इस बात का हमेशा ध्यान में रख लेना है कि आप बैटिंग वाले, आपकी, आपके पास टिकट है, नो प्रॉब्लम, आपने रेलवे को पैसा दिया है, लेकिन आपको कोई भी सीट नहीं मिला है, सीट तो उन लोगों को पहले से मिला है, तो आप लोगों की वजह से उन लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो बैटिंग वालों की बहुत ज़्यादा भीड़ होने की वजह से भी कभी-कभी एक्शन लिया जाता है और इसी वजह से जब आप कस्टमर केयर में कॉल करते हो तो साफ-साफ मना करते हैं कि आप वेटिंग टिकट से ट्रेवल नहीं कर सकते, जबकि होता उल्टा है। अगर आप प्रैक्टिकली देखोगे sleeper coach में चढ़ के तो बहुत ज़्यादा बैटिंग वाले भी आपको देखने को मिल सकते हैं। और ये सब मैंने खुद अपनी आंखों से प्रैक्टिकली देखा है। मैं अपने अपनी कंफर्म सीट को और बैटिंग वालों को बैठा के और ट्रेवल कराया है, क्योंकि लोग नीचे बैठे रहते हैं और हम ऊपर बैठे रहते तो अच्छा नहीं लगता है और उनको टीटी कुछ भी नहीं बोलता है। और जब बात आती है रात को सोने की तो हमारी तो कंफर्म है, हम तो सोएंगे ही सोएंगे, और उनको जहाँ पर भी जगह मिलता है तो वो लोग वहाँ पर बैठ जाते हैं या फिर वहाँ पर थोड़ा बहुत लेट जाते हैं और इस प्रकार से वो लोग अपनी ट्रेवल कर लेते हैं और वेटिंग टिकट से। अगर आपको भी करना है तो आप बिंदास कर सकते हो। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का डाउट है, मन में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन तो है ही है, आप वहां पर पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।